नमस्कार, कच्चा चिट्ठा देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। देश के अलग-अलग राज्यों में जांच एजेंसियों का तगड़ा एक्शन जारी है। यूपी से लेकर झारखंड तक ईडी का तगड़ा एक्शन हो रहा है, जिससे भ्रष्टाचारियों को तगड़ा झटका लगा है। अब एक बार फिर से ईडी का जबरदस्त चाबुक चला है, जिसमें ईडी को बड़ी कामयाबी हाथ लगी और इस बार ईडी के हाथ करोड़ों का खजाना भी लगा है। इसके और भी बहुत कुछ मिला है, इससे अधिकारियों के भी होश उड़ गए हैं। ईडी एक साथ कई जगहों पर छापेमारी कर भ्रष्टाचारियों की नींद उड़ा रही है और तगड़े एक्शन भी ले रही है। अब नया मामला क्या है, इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे। ईडी की तगड़ी छापेमारी से मचा हड़कंप। रांची में ईडी का जबरदस्त एक्शन, जमीन कारोबारी पर कसा ईडी का शिकंजा, छापेमारी में एक करोड़ का खजाना भी बरामद। लगातार चल रही जांच एजेंसियों की कार्रवाई में अब रांची में बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। दरअसल जमीन घोटाले में जांच एजेंसी ईडी का लगातार एक्शन जारी है। मीडियाकर्मी से जमीन कारोबारी बने कुमार कमलेश के ठिकानों पर ईडी की टीम ने 21 जून को छापेमारी की। ईडी ने जमीन कारोबारी कमलेश के रांची में मौजूद कांके रोड पर Chandni Chowk स्थित Astro Green flat से छापेमारी कर एक करोड़ रुपए और 100 कारतूस बरामद किए हैं। यहां कमलेश किराए के मकान में रहता था। ईडी को 9 एटीएम कार्ड और जमीन के कई डीड मिले हैं। दरअसल 12 जून को ईडी ने एक और जमीन कारोबारी शेखर कुशवाहा को गिरफ्तार किया था। पूछताछ और इंटरोगेशन के दौरान कारोबारी ने स्वीकार किया कि उसने कमलेश के साथ मिलकर फर्जी दस्तावेजों के जरिए कांके रोड पर कई जमीन यानी प्लॉट की खरीद फरोख्त की है। इसके बाद एजेंसी ने समन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया था। वहीं एजेंसी का समन मिलने के बाद कमलेश फरार हो गया और पूछताछ के लिए ईडी के सामने पेश नहीं हुआ। ईडी ने मामले में एक्शन लेते हुए उसके ठिकानों पर छापेमारी की, लेकिन जांच एजेंसी के वहां पहुंचने से पहले जमीन कारोबारी घर को बंद कर कर मौके से फरार हो गया। इसके बाद ईडी की टीम ने न्यूट्रल यानी स्वतंत्र विटनेस या गवाह के सामने आगे की कार्रवाई करते हुए घर में एंट्री की, जहां से टीम को 100 कारतूस और 1 करोड़ रुपए बरामद हुए। साथ ही ईडी ने कुछ डॉक्यूमेंट भी बरामद किए हैं, जिससे जांच में कई नई जानकारी सामने आ सकती है। वहीं एजेंसी ने कारतूस की बरामदगी के बारे में पुलिस को जानकारी दे दी है। बताया जाता है कि शेखर कुशवाहा और कमलेश दोनों पावर ब्रोकर की तरह काम करते थे और आसपास के इलाके में दोनों का रसूख भी था।
जमीन का कारोबार करने से पहले कमलेश रांची के एक स्थानीय अखबार में फोटोग्राफर और रिपोर्टिंग का काम करता था। जमीन फर्जीवाड़े मामले की जांच कर रही ईडी की टीम ने 21 जून को कमलेश के कई ठिकानों पर दबिश दी। इससे पहले भूमि घोटाले मामले में कमलेश को ईडी ने पूछताछ के लिए समन भेजा था। हालांकि समन पर उपस्थित होने के बदले वो फरार चल रहा था। कांके थाना पुलिस ने रिवर ब्लू गार्डन के मालिक और जमीन माफिया कमलेश को अक्टूबर 2021 में गिरफ्तार किया था। कमलेश कांके के चामा नगड़ी के एक आदिवासी जमीन पर जबरन कब्जे के लिए जेसीबी लेकर पहुंचा था। जमीन मालिक की सूचना पर पुलिस ने कमलेश और उसके साथ अन्य लोगों को गिरफ्तार कर लिया था। मूल रूप से जमशेदपुर के सीताराम डेरा थाना क्षेत्र के भुइयाडीह निवासी कमलेश का रांची में कोकर के चेशायर होम रोड में अपना मकान है। कमलेश पर कांके रोड पर मौजूद लॉ कॉलेज से सटे रिंग रोड किनारे करीब 25 एकड़ गैम जमरुआ जमीन पर रिवर व्यू प्रोजेक्ट खड़ा करने का आरोप है। फर्जी दस्तावेज के सहारे लॉ कॉलेज और जुमार नदी की 20.59 एकड़ जमीन हड़पने का आरोप है। बताया जाता है कि मिट्टी डालकर जमीन को समतल करने के दौरान कांके तत्कालीन सीओ के निर्देश पर 27 नवंबर 2020 को एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इसमें लॉ यूनिवर्सिटी के पीछे मौजूद रिंग रोड से सटे जुमार नदी जमीन और बीयू की अधिग्रहित जमीन पर कब्जा करने का आरोप है। मामला जब तूल पकड़ा तो जांच एसीबी को सौंप दी गई। इसके अलावा बिहार के रोहतास में उस वक्त हड़कंप मच गया जब ईडी की टीम राइस मिल में छापेमारी करने पहुंची। बताया जाता है कि डेहरी अनुमंडल स्थित अकोड़ी गोला में एक राइस मिल में ईडी की टीम की छापेमारी चल रही थी। ईडी के दर्जन भर अधिकारी फैक्ट्री परिसर में घुसकर अंदर कागजातों को खंगालने लगे। मिली जानकारी के मुताबिक अकोड़ी गोला थाना क्षेत्र के जोरावरपुर स्थित बांके में जेवीएल एग्रो नामक कंपनी से जुड़े परिसंपत्ति पर ईडी की छापेमारी हुई है। उत्तर प्रदेश के वाराणसी, इलाहाबाद के अलावा बिहार के रोहतास जिले के काकोड़ी गोला में ये छापेमारी चल रही है। बताया जाता है कि पूरा मामला बैंक लोन से जुड़ा हुआ है, जिसमें 200 करोड़ से अधिक की परिसंपत्ति पर ईडी अलग-अलग ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। अकोड़ी गोला में स्थित झूला वनस्पति लिमिटेड एग्रो नामक ये कंपनी पहले चावल उत्पादन करती थी, साथ ही वनस्पति तेल का उत्पादन होता है, लेकिन पिछले कई सालों से ये उपक्रम बंद है। इस कंपनी ने किसी अन्य कारोबारी को पूरी परिसंपत्ति लीज पर दे दी है। फिलहाल ईडी के अधिकारी कुछ भी बोलने से साफ तौर पर मना कर रहे हैं। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि छापेमारी के बाद कहीं ना कहीं बड़े मामले का खुलासा हो सकता है। वहीं ईडी के अधिकारी पिछले कई घंटों से छापेमारी में लगे हैं। फैक्ट्री परिसर के अंदर किसी के आने जाने की साफ मनाही है। इतना ही नहीं, ईडी ने 20 जून को देश भर में एमटेक समूह के लगभग 35 परिसरों पर देशव्यापी छापेमारी की। इनमें एक नाम बीएस इस्पात का भी सामने आया। ये नाम चौंकाने वाला है क्योंकि बीएस इस्पात के दो संचालकों को कोर्ट ने हाल ही में दोषी पाया था और सजा सुनाई थी। ऐसा कहा जा रहा है कि समूह का संचालन प्रत्यक्ष रूप से गांधी परिवार की तरफ से ही किया जा रहा है। जानकारी के लिए बता दें कि बीएस इस्पात के इस मामले में संचालकों को कोर्ट से सजा भी मिल गई है। इसके बाद भी ईडी की तरफ से छापेमारी करना इस मामले के तार को किसी और दिशा में जोड़ रहा है। कहा जा रहा है कि ईडी फिर से कहीं ना कहीं पुराने जिन को जिंदा करना चाह रही है। इसके पीछे की मुख्य वजह यह है कि पिछले दिनों कांग्रेस ने घोषणा की कि Priyanka Gandhi वाड्रा वायनाड से लोकसभा चुनाव का उपचुनाव लड़ेगी। उन्हें चुनाव लड़ाने की घोषणा के ठीक बाद कार्रवाई होना सभी को आश्चर्य में डाल रहा है। दबी जुबान ही सही लोग टाइमिंग को लेकर भी चर्चा कर रहे हैं। एमटेक समूह और बीएस इस्पात के जरिए कोई है जो फिर से वाड्रा को तंग करना चाहता है ताकि प्रियंका को चुनाव लड़ने से रोका जा सके। ये तभी संभव है जब पुराने गड्ढे मुर्दों को खोदकर बाहर निकाला जाए। बीएस इस्पात के मामला बीस हजार करोड़ रुपए का था। सभी का ध्यान इसी ओर चला गया। आंकड़े देखकर सभी इन रुपयों की ही चर्चा करते हुए देखे गए, लेकिन पर्दे के पीछे कहानी कुछ और ही गढ़ी जा रही थी। शायद ईडी के अधिकारी ही ये जानते थे कि एमटेक समूह चलाने के पीछे कोई और नहीं बल्कि रॉबर्ट वाड्रा है। समूह का संचालन अब प्रत्यक्ष रूप से गांधी परिवार की तरफ से ही किया जा रहा है। वाड्रा कहीं ना कहीं कंपनी से जुड़े हैं, इसे लेकर भी काफी खोजबीन की गई थी। बाद में वाड्रा का एंगल कहीं खो गया था। हालांकि Priyanka Gandhi वाड्रा वायनाड से लोकसभा का उपचुनाव लड़ने की घोषणा के बाद ईडी फिर से कहीं ना कहीं पुराने जिन को जिंदा करना चाह रही है, इसीलिए बीएस इस्पात को भी इस कार्रवाई में शामिल किए जाने की संभावना है। इसके अलावा ईडी ने 21 जून को कहा कि उसने हैदराबाद और उसके आसपास के इलाकों में बीआरएस विधायक गुडेम महिपाल रेड्डी और उनके भाई गुडेम मधुसूदन रेड्डी से जुड़े ठिकानों पर छापेमारी के दौरान 19 लाख रुपए नकद और बड़ी संख्या में दूसरे व्यक्तियों के नाम पर पंजीकृत बेनामी संपत्ति के दस्तावेज जब्त किए। कथित अवैध खनन से जुड़ी धन शोधन जांच के तहत 19 जून को लगभग 10 स्थानों पर छापे मारे गए। धन शोधन का ये मामला हैदराबाद के पटनचेरू में स्थित गुडेम रेड्डी की तरफ से परिवर्तित company Santosh set and granite supply के खिलाफ तेलंगाना पुलिस की प्राथमिकी के आधार पर दर्ज किया गया है। केंद्रीय एजेंसी ने एक बयान में कहा कि जी मधुसूदन रेड्डी, जी महिपाल रेड्डी, उनकी कंपनी और अन्य के परिसरों पर छापे मारे गए। तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव भारत राष्ट्र समिति के प्रमुख हैं।
ईडी ने कहा कि छापेमारी के दौरान 19 लाख रुपए की बेहिसाब नकदी और बड़ी संख्या में दूसरे व्यक्तियों के नाम पर पंजीकृत बेनामी संपत्ति के दस्तावेज जब्त किए गए। यानी कुल मिलाकर पूरी तरफ से ईडी का एक्शन धड़ाधड़ जारी है और एक के बाद एक भ्रष्ट लोगों पर शिकंजा कस रहा है। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital tv. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।